हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कि आप कैसे अपना अमेज़न पे से बैंक में पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हो एंड बहुत ही इजीली कर सकते हो। इसी विषय पर दो मिनट से कम टाइम में कंप्लीट जानकारी प्रोवाइड करूंगा। वीडियो को बिना स्किप करे देखिएगा ताकि आपको एक एक डिटेल समझ आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो दोस्तों चलते हैं आगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपना गिफ्ट कार्ड का जो नंबर है इसको कॉपी कर लेना है, अमेज़न का होम पेज में आना है एंड यहाँ पे अमेज़न पे को ओपन कर लेना है। सबसे पहला स्टेप क्या होता है, गिफ्ट कार्ड को ऐड करना। तो गिफ्ट कार्ड को ऐड करने के लिए आप अमेज़न को जैसे ओपन करके थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे ऐड अ गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन होगा। तो ऐड अ गिफ्ट कार्ड का ऑप्शन में आना है आपको, सिंपल सा जो गिफ्ट कार्ड नंबर है इसको पेस्ट करना है and add to your balance पे क्लिक करना है। आप देख सकते हो मेरा वॉलेट में ये बैलेंस ऐड हो चुका है। अब अगर बात किया जाए इसको रिडीम कैसे करना है, तो पहले क्या होता था, अमेज़न के अंदर एक गोल्ड बाई करने का ऑप्शन होता था, बट अभी अगर आप गोल्ड बाई का ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पे आपको क्या होता है, आपका जो अमेज़न पे वॉलेट है इससे आप बाई नहीं कर सकते हो क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन हटा दिया गया है अमेज़न के द्वारा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो अमेज़न पे बैलेंस पे यहाँ पे क्लिक नहीं होगा। तो इसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पे जाना है एंड एक एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना है, सेफ गोल्ड। ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड कर लेना है। इस पे साइन अप का प्रोसेस काफ़ी आसान है। आपको आपका मोबाइल नंबर डालना है, ओटीपी सबमिट करना है, नाम डालना है, इतना ही करना है। इसके बाद लाइक आप देख सकते हो कि यहाँ पे मैंने अपना लॉगिन कर लिया है। अब अगर आपको गोल्ड बाई करना है तो नीचे के तरफ बाई का ऑप्शन होगा, यहाँ पे आपको सिंपली क्या करना है, बाई पे क्लिक करना है। अगर आपके पास अमेज़न पे वॉलेट में हंड्रेड रुपीज़ पड़ा हुआ है तो हंड्रेड यहाँ पे डालना है, बाई पे क्लिक करना है। Then आपके पास अगला ऑप्शन यहाँ पे बहुत सारे पेमेंट मेथड ओपन होता है। तो यहाँ पे अगर आप हंड्रेड रुपीज़ का गोल्ड बाई करते हो तो एक्चुअल में इसमें दो रुपये का जीएसटी ऑलरेडी एडेड होता है। तो आपको चीज़ ध्यान रखना होगा कि एक्चुअल गोल्ड का value 98 point something, 97 point something rupees का ही आपको मिलेगा। अब आपको यहाँ पे अमेज़न पे का ऑप्शन को चूज़ करना है एंड अमेज़न पे जो आपका वॉलेट है उससे लॉगिन कर लेना है। आप जैसे अपने अमेज़न अकाउंट से लॉगिन करोगे तो यहाँ पे देख सकते हो आपको हंड्रेड रुपीज़ जो मेरा बैलेंस है वो शो कर रहा है। सिंपली आपको पे नाउ पे क्लिक करना है एंड आपका पेमेंट कंप्लीट हो जाएगा। बट इसके लिए आपको पासवर्ड एंटर करना पड़ेगा। इसके लिए दोस्तों आपको पासवर्ड एंटर करने के साथ साथ में आपका ओटीपी भी एक आएगा, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है अमेज़न पे वॉलेट के साथ, उसी नंबर पे एक ओटीपी रिसीव होगा। उस ओटीपी को भी आपको दर्ज करना होगा एंड ओटीपी आपको एंटर करके कंफर्म करना होगा, तभी आपका पेमेंट कंप्लीटेड हो पाएगा।
अब गाइस जैसे ही आप ओटीपी का ऑप्शन पे क्लिक करते हो, यहाँ पे आपके पास ओटीपी आएगा अमेज़न के तरफ से। तो आपको क्या करना है, सिंपली ओटीपी यहाँ पे एंटर करना होगा एंड एंटर करने के बाद आगे जैसे ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करते हो तो आपका यहाँ से आपका अकाउंट से बैलेंस डेबिट हो जाएगा, यानी आपका अमेज़न पे वॉलेट में जो बैलेंस है वो डेबिट हो जाएगा एंड आपका गोल्ड परचेस यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। आप देख सकते हो मेरा स्क्रीन पे मेरा गोल्ड परचेस जो है वो सक्सेसफुल हो चुका है एंड मेरे को 0.0185 ग्राम का गोल्ड मिला है। जैसे आप ये चीज़ परचेस कर लेते हो then आपको जाना है सेल का ऑप्शन पे। सेल का ऑप्शन पे जाने के बाद आपको यहाँ पे डायरेक्टली सेल का जो है क्वांटिटी चेक करना है, कितना क्वांटिटी है। तो लाइक मेरा अमाउंट था 0.0185 ग्राम्स, तो मैंने ये चीज़ डाला। प्रोसीड टू सेल पे जैसे ही मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो आप चेक कर सकते हो यहाँ पे मेरा जो अमाउंट मुझे मिलेगा एक्चुअल में 93.87 रुपीज़ मिलेगा, यानी लगभग लगभग 6.13%, यानी लगभग 6% के आसपास मेरा चार्ज लग रहा है। अब जैसे यहाँ पे प्रोसीड करते हो, मेरे पास ऑलरेडी मेरा पैन नंबर एंड जो है मेरा ईमेल आईडी वेरीफाइड है। अगर आपका नहीं है तो आपको ये चीज़ कराना पड़ेगा ताकि इंस्टेंट प्रोसेस हो जाएगा। अगर आप बिना आपका ईमेल आईडी एंड अपना पैन नंबर का आगे प्रोसीड करते हो तो 2 वर्किंग डेज का टाइम लगता है। और अगर आप पैन नंबर वेरीफाई करा लेते हो एंड आप अपना यूपीआई आईडी डाल देते हो तो इंस्टेंट सेटलमेंट हो जाता है। आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने प्रोसीड पे क्लिक कर दिया है एंड कुछ ही टाइम में जब मैं ये वीडियो शूट करूँगा इन मीन वाइली ये अमाउंट मेरा अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। अभी सिक्स, अभी का टाइम जो हो रहा है 7:34 हो रहा है। हम देखते हैं कि कितना देर में पेमेंट अकाउंट में क्रेडिट हो जाता है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरा अकाउंट में 93.87 रुपीज़ का बैलेंस क्रेडिट हो चुका है सात बज के पैंतीस मिनट पे, यानी एग्जैक्टली एक मिनट के अंदर अंदर ये पैसा जो है मेरा अकाउंट में सेटल्ड हो चुका है। तो एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस है फ्रेंड्स जो मैंने आप लोगों को बताया। अगर आप लोग इस प्रोसेस को फॉलो करते हो तो बहुत ही ईजीली अपना अमेज़न पे वॉलेट से अपना बैंक अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र कर सकते हो। हाँ बिल्कुल यहाँ पे आपको 6% के करीब चार्ज लगता है, बट दोस्तों एकदम सेफ एंड सिक्योर है। यहाँ पे आपके किसी भी तरह का फ्रॉड होने का चांसेस नहीं है। तो बेहतर ये होगा 2 रुपये बचाने का चक्कर में किसी फ्रॉड एप्लीकेशन में जाने से अच्छा यही होगा कि आप सेफ एंड सिक्योर तरीके से अपना पेमेंट्स को सेटलमेंट कराइए। बाकी अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।